Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू reading के साथ में आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो reading करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे what are you attracting into your life. आप क्या अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर रहे हो, क्या नया कुछ आने वाला है, क्या आप अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी ज़िंदगी में, ठीक है। तो what are you attracting into your life, ये हम यहाँ पर जानेंगे। तो reading को शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि ये जनरल प्रेडिक्शन है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और ये reading timeless है, तो कभी भी आप यहाँ पहुँच रहे हैं आराम से देखें, हो सकता है आपको हेल्प मिल जाए। और अगर आपको अपने लिए personal reading book कराना है तो उसका भी Option है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप मेरे को DM कर सकते हैं। प्राइजेस और डिटेल्स सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, तो अच्छे से पढ़ के तभी कॉन्टैक्ट करना। चलो reading पर आते हैं और देखते हैं कि आप क्या अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी लाइफ में। जजमेंट, पहला कार्ड जजमेंट का है। हम्म, Emperor, Ten of Wands, Knight of Swords, Queen of Pentacles, Knight of Wands, Hierophant, wow, and Chariot. Guys, सच में आप बहुत अच्छा, बहुत कुछ अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी लाइफ में, क्योंकि हमारे, और देखो यहाँ से थ्री ऑफ कप्स है, ये सेलिब्रेशन है, ठीक है। तो यस, आप कुछ सेलिब्रेशन, लाइक जजमेंट से ही मुझे समझ में आ गया था पहला कार्ड ही जो था ना ये, कि आप कुछ अट्रैक्ट तो हंड्रेड परसेंट कर रहे हो, लाइक ये अनाउंसमेंट है, ठीक है, डिवाइन की तरफ से कोई कंक्लूजन, कोई रिजल्ट, ठीक है, कोई ब्लेसिंग आप तक पहुंच रही है, और ये जब पहुंचेगी तो आप अपनी लाइफ में सेलिब्रेट भी करोगे, लाइक आप अपने फ्रेंड्स फैमिली को इनवाइट करोगे, उनके साथ सेलिब्रेट करोगे या बाहर जाओगे, लाइक ये अचीवमेंट काफ़ी बड़ी हो सकती है। तो कुछ ना कुछ अचीवमेंट आपको मिल रही है नियर फ्यूचर में, ठीक है। और देखो ये वाला कार्ड भी ना विक्ट्री का कार्ड है, तो स्टार्टिंग और एंडिंग बहुत अच्छी हुई है हमारी, ठीक है, जजमेंट के साथ और ये चैरियट कार्ड के साथ। तो यस, कुछ तो आप अट्रैक्ट कर रहे हो। देखो ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोग अपनी ड्रीम कार खरीदने वाले हो, क्योंकि ये ना ट्रै-, और बाइक भी हो सकती है लेकिन कार भी हो सकती है, ठीक है, ट्रैवल से रिलेटेड कुछ चीज़ें। आ, तो ऐसा हो सकता है कि आप अपनी ड्रीम कार खरीद लें, या फिर आप आ, बहुत टाइम से किसी भी अगर जॉब का वेट कर रहे थे तो वो मिल सकती है। लाइक ये विक्ट्री है। आप देख रहे हो कि, कि क्या एटीट्यूड है इस इंसान का जो इस आ, आ, इसमें बैठे हुए हैं ना, तो ये आपके लिए बहुत ही एक बहुत अच्छी चीज़ अट्रैक्ट कर ली है आपने और ये आप तक बहुत जल्दी पहुँच जाएगी। जल्दी पहुँच जाएगी क्यों मैं ऐसा बोल रही हूँ, बिकॉज हमारे पास यहाँ पे दो दो नाइट्स के कार्ड हैं। ये स्पीड में कुछ आ रहा है आपके पास, देख रहे हैं आप कितना स्पीड में आप अट्रैक्ट कर रहे हो। गाइस ये मैं जो देख पा रही हूँ किस एरिया में आप ये चीज़ अट्रैक्ट कर रहे हो, तो देखो यहाँ पे एम्परर का कार्ड है, फिर हेरोफेंट का कार्ड है, फिर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो गाइस ये मुझे आपके वर्क एरिया में कोई अचीवमेंट दिख रही है मिलते हुए, ठीक है, क्योंकि हेरोफेंट भी वर्क से जुड़े हुए हैं और एम्परर तो खुद ही एक बॉस पर्सनैलिटी है और क्वीन ऑफ पेंटिकल्स भी, ये चीज़ भी आपके करियर, बिजनेस, स्टडी से जुड़ा हुआ मुझे दिख रहा है। तो यस, ये तीनों कार्ड डिस्क्राइब कर रहे हैं कि ये जो भी अचीवमेंट है या जो भी आप अट्रैक्ट कर रहे हो ये आपके वर्क एरिया से रिलेटेड है। ओके, इसे अट्रैक्ट करने के बाद या इसको मिलने के बाद आपकी लाइफ में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाएगी, बट आप इस चीज़ के लिए रेडी हो बिकॉज ये आप मैनिफेस्ट कर रहे हो। तो अगर इस, इससे रिलेटेड अगर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ भी रही है तो आप मैनेज कर सकते हो, लाइक दिस। ओके, तो यहाँ पर आप सच में अट्रैक्ट कर रहे हो। लेकिन अगर अब मैं थोड़ा सा पर्सनल लाइफ में भी जाऊँ तो क्या हो सकता है, जजमेंट मिल रहा है गाइस। देखो ये वाला कार्ड ना कभी-कभी ये भी दिखाता है कि अगर बहुत टाइम से कोई भी लेडी कंसीव करना चाहती हैं, लाइक उनको एक बेबी चाहिए, तो वो, वो भी हो सकता है। हो सकता है कि जजमेंट में ये अनाउंसमेंट में आपको ये खबर मिल जाए, ठीक है। तो जो लोग ये, ये चीज़ चाहते हैं हो सकता है उनके साथ ये चीज़ भी ट्रू हो जाए। और इसके बाद ठीक है, बिजनेस में तो कुछ ये, ये वाला कार्ड जो है एम्परर का, ये एक बिजनेसमैन होते हैं और हो सकता है कि अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें आपको काफ़ी प्रॉफिट हो सकता है, काफ़ी प्रॉस्पेरिटी आपके पास आ रही है। ओके, और ये वाला जो कार्ड है ये बता रहा है हेरोफेंट कार्ड कि अगर आप लाइक कुछ ऐसी पढ़ाई कर रहे हैं, जज बनना चाहते हैं, लॉयर बनना चाहते हैं, तो उस एरिया में भी आपको कुछ गुड न्यूज़ मिल सकती है। साथ ही साथ अगर आप कुछ स्पिरिचुअल स्पिरिचुअल कोर्स कर रहे हैं तो उसका भी काफ़ी अच्छा बेनिफिट आपको मिल सकता है, ठीक है। एक ये चीज़ भी दिख रही है। तो चैरियट ये तो बिल्कुल विक्ट्री और सक्सेस का कार्ड है, तो यस यही आप अट्रैक्ट कर रहे हो और आप एट दी एंड आप सेलिब्रेशन भी अपनी लाइफ में लेकर आ रहे हो। लाइक कर एक, एक मौका मिलेगा आपको कि आप सेलिब्रेट कर सकते हैं, अपने फैमिली फ्रेंड्स को इनवाइट कर सकते हैं, ठीक है, या आप खुद बाहर जा सकते हैं। उस I am sorry, wait a second.
एक कार्ड आ गया हमारे पास, एक और आ गया है। चलो अभी काफ़ी सारे कार्ड्स हैं तो हम इन्हीं को ही देख लेंगे। बहुत सारे कार्ड्स आ गए अपने आप ही ना। Pay attention to your finances. तो अगर बहुत ज़्यादा खर्चा कर रहे हो तो थोड़ा सा अटेंशन देना पड़ेगा आपको अपने, अम, जो भी आप खर्चा कर रहे हो उस पर, ठीक है। Although you, you are attract, attracting some money in your life, but फिर भी अटेंशन तो आपको थोड़ा सा ख-, ध्यान से खर्च करना है, ठीक है। चलिए और देखते हैं, ये बटरफ्लाई का कार्ड था ना, इसको देखते हैं। A change for the better. आप थोड़ा सा ना अटेंशन दो अपने खर्चों पर, मुझे लगता है कुछ अच्छा चेंज आ रहा है आपकी लाइफ में, ठीक है। A long journey, either physical or mental, will leave you wiser at the end. ये आपको, ये जो अभी सिचुएशन है ना आपकी, इसी, अ, ये बहुत कुछ, अ, सिखाया है इस सिचुएशन ने आपको और आप बहुत वाइजर बने हो। फेब्रुअरी मंथ चला गया, मे बी अपकमिंग फेब, अ, जो नेक्स्ट ईयर में आएगा, ठीक है, उसके लिए हो सकता है वो मंथ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो। स्पिरिचुअल डेवलपमेंट, देखो मैंने कहा था ना, क्योंकि हायरोफेंट कार्ड है तो स्पिरिचुअल डेवलपमेंट भी होगा, एनलाइटनमेंट भी होगा। यही चीज़ें आप अट्रैक्ट कर रहे हो बिकॉज आप में से बहुत सारे लोग <clears throat> आई एम सॉरी, <clears throat> आप में से मेरा गला थोड़ा सा बैठ गया है। Uh, spiritual development, enlightenment, awareness and understanding. आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ रही है, आपका सोल एनलाइटनमेंट हो रहा है, अवेयरनेस बढ़ रही है और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट हो रहा है। इस, uh, करंट सिचुएशन ने ये सब सिखाया है आपको। एंड लव, वाओ, लव आ रहा है आपके पास। ये स्पिरिचुअल लव हो सकता है, डिवाइन लव हो सकता है, ठीक है। And use your intuition to make beneficial changes. आप ये चीज़ कर रहे हो, मैं ये नहीं बोलूँगी कि आपको करना है, आप ऑलरेडी ये चीज़ें कर रहे हो, दैट इज़ वाई इतने पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं आपके लिए। हम्म। न्यूज़ ऑफ अ बर्थ, हाँ देखो मैंने कहा था ना कि ये न्यूज़ हो सकती है, न्यूज़ ऑफ अ बर्थ, मैंने कहा था कि ये कार्ड थोड़ा सा अगर पर्सनल लाइफ में जाए तो ये चीज़ दिखा रहा है। तो न्यूज़ ऑफ अ बर्थ और अ न्यू बिजनेस, तो बिजनेस हो सकता है, बट आप हो सकता है कि बेबी कंसीव करने वाले हैं, ठीक है, ये चीज़ भी है। नवंबर हो सकता है ये न्यूज़ आपको नवंबर तक में मिल जाएगी। ओके, Celebration, fun, enjoyment. I told you, celebration, fun and enjoyment, ये होने वाला है, ये आप अट्रैक्ट कर रहे हो। फैमिली मैटर्स, थोड़े बहुत फैमिली मैटर्स चल रहे हैं, बट ये बहुत जल्दी रिजॉल्व हो जाएंगे बिकॉज हमारे पास सारे कार्ड पॉजिटिव हैं। Be careful to not take risk. देखो थोड़ा सा खर्चों पे थोड़ा सा आप कंट्रोल करना, उसी के लिए आ रहा है ये। Chain of events that will affect your life. जैसे कि मैंने बताया कि ये जो अट्रैक्ट कर रहे हो, इसे मिलने के बाद आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाएगी, तो इवेंट्स बहुत सारे आपको हैंडल कर सकते हैं, करने पड़ सकते हैं। Get back to the basics. Okay, you will be shown the way, divine will will you shown the way. ठीक है, बिल्कुल डिवाइन ना आपकी मदद करेंगे, आपको रास्ता दिखाएंगे। Be aware of great pride. तो अगर आपकी लाइफ में बहुत पॉजिटिव चेंजेस हो रहे हैं तो प्लीज़ गाइस पोलाइट रहना, अच्छे से सबसे बात करना। A marriage will take place either romantic और बिजनेस। किसी के लिए मैरिज का भी हो सकता है because we have ring card, तो हो सकता है आपको मैरिज प्रपोजल मिल जाए, ये भी एक अनाउंसमेंट हो सकती है। An arrogant boastful person you should not across. <laughs> Okay, तो ऐसे भी लोग हैं आपकी लाइफ में जो काफ़ी एरोगेंट से हैं, बट जो आपके लिए सही नहीं है वो आपकी लाइफ से चले जाएंगे, जो आपके लिए सही है वो आपकी लाइफ में आएंगे। और मुझे लगता है काफ़ी अच्छा टाइम अब आने वाला है आपकी लाइफ में, बिकॉज बटरफ्लाई तो चेंज दिखा रहा है कि ये कार्ड हमें विक्ट्री um, दिखा रहा है, ठीक है। और साथ में जो यूनिकॉर्न का कार्ड है ये आपको बोल रहा है कि आप अपने इंट्यूशन को फॉलो कीजिए, ताकि ये जो ये जो भी कुछ आप अट्रैक्ट कर रहे हो जल्दी आपकी लाइफ में आए, आपकी इंट्यूशन आपको गाइड करेगी इसके लिए। Okay guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही। Bye, take care.